जय हिंद साथियों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि ITBP में एक और रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। बात करें यहाँ पे तो कांस्टेबल ड्राइवर की भर्ती यहाँ पे निकल के आ चुकी है। कौन कौन बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन लगने वाला है और आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस इसमें मांगा जा रहा है वो ड्राइविंग लाइसेंस कब का होना चाहिए और कैसे होना चाहिए, ये सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को देने वाला हूँ। और एज रिलैक्सेशन को लेकर काफ़ी भाई यहाँ पे परेशान है कि एज में क्या छूट दी गई है, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा गया है recruitment for the post of constable driver online application only, ठीक है। उसका बोला गया है online application are invited from eligible, यहाँ पे बोला गया है कि एलिजिबल कैंडिडेट इस भर्ती के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बात करें यहाँ पे तो नेपाल और भूटान के भी बच्चे इस फॉर्म को ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और ऑनलाइन माध्यम से ही आप सभी का यहाँ पे आवेदन होगा। बात करें वैकेंसी की तो वैकेंसी यहाँ पे चार सौ अट्ठावन पोस्टों पर वैकेंसी जारी की गई है, भर्ती आ चुकी है। कांस्टेबल ड्राइवर की पोस्ट है। बात करें तो जनरल में एक सौ पंचानवे पोस्ट है, एस सी में चौहत्तर पोस्ट है, एसटी में सैंतीस पोस्ट है और ओबीसी में एक सौ दस पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस में बयालीस पोस्ट है। टोटल मिला के यहाँ पे चार सौ अट्ठावन पोस्टों पर वैकेंसी निकल के आई हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर एज की बात कर लेते हैं तो इक्कीस से लेकर सत्ताईस साल तक के बच्चे इस फॉर्म को इजीली भर सकते हैं। वहीं बात करें तो इक्कीस से लेकर सत्ताईस साल केवल जर्नल के बच्चे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वहीं अगर बात कर लें तो आपको एज में छूट भी दी जाएगी, ठीक है। वहीं बात कर लेते हैं S C S T O B C को भी एज में छूट मिलने वाली है। ओबीसी को यहाँ पे तीन साल का छूट दिया जाएगा, एस सी एस टी को यहाँ पे पाँच साल का छूट मिलने वाला है एज में, ठीक है। वहीं अब बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर। अगर आप सभी सिंपल दसवीं पास हैं तो आप सभी इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन आपके पास यहाँ पे मस्ट प्रोसीड व्हीकल, यहाँ बोला गया है कि valid heavy vehicle driving licence, मतलब कि आपके पास बाइक का लाइसेंस नहीं चलने वाला है, बाइक के साथ में आपके पास फोर व्हीलर का यहाँ पे लाइसेंस होना चाहिए, वो भी हैवी व्हीकल लाइसेंस, यानी ट्रक ट्रक के लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, ट्रक के या भाई बड़ी गाड़ी के, जो जैसे डंपर हो गया या फिर ट्रक हो गया, अगर ये सब गाड़ी चलाने का अगर आपके पास लाइसेंस है तो आप सभी इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। और काफ़ी भाई लाइसेंस तो बनवा भी चुके हैं, क्योंकि बहुत सारी भर्ती यहाँ पर ड्राइवर निकल के आ रही है। सीआईएसएफ में ड्राइवर की वैकेंसी निकल के आई और बाकी भी फोर्सों में एसएसबी में ड्राइवर की वैकेंसी निकल के आई हुई थी। इसके कारण यहाँ पर काफ़ी बच्चे इस ड्राइविंग लाइसेंस को बनवा चुके होंगे। लेकिन अगर आपके पास है ड्राइविंग लाइसेंस और दसवीं पास हो तो इस भर्ती के लिए आप सभी आवेदन जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ITBP में ड्राइवर की रिक्रूटमेंट बहुत दिनों बाद यहाँ पे निकल के आई हुई है। अब बात कर लेते हैं एज कट ऑफ के बारे में। एज कट ऑफ यहाँ पे क्या रखा गया है, तो देखिए मेरी बात आप सभी ध्यान सुनिएगा। आप सभी छब्बीस जुलाई दो हज़ार तेईस से आप सभी की यहाँ पे एज काउंट होने वाली है। वहीं बात करें अगर आप सभी का तो सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से लेकर सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से लेकर अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ छब्बीस जुलाई दो हज़ार दो के बीच में आती है तो आप सभी इस भर्ती के लिए ईजिली फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आपका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन माध्यम से एक्सेप्ट किया जाएगा, तो आप सभी ऑनलाइन माध्यम से ही फॉर्म को अप्लाई करिएगा। वहीं अगर ऑनलाइन फीस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे सौ रुपये फीस लगने वाला है, वो भी किसका लगने वाला है बात करें आप सभी का तो एस सी, एस टी और एक्स सर्विसमैन और फीमेल का यहाँ पे, सॉरी दोस्तों फीमेल की वैकेंसी नहीं है, केवल मेल ही इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर बात करें तो S C, S T, ex serviceman का यहाँ पे कोई भी फीस नहीं लगने वाला है, लेकिन O B C, general, E W S को यहाँ पे सौ रुपये फीस लगने वाला है फॉर्म अप्लाई करते समय, ठीक है। अब यहाँ पे ऊपर चलते हैं, यहाँ पे देखिए the candidate who apply और the form in the order shall the issued admit card. अगर आप सभी ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म को अप्लाई हो रहा है और ऑनलाइन माध्यम से ही आप सभी का यहाँ पे एडमिट कार्ड भी जारी किया जाएगा, ठीक है। The selection process will be consist of, देखिए सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आप सभी के यहाँ पे फिजिकल होगा, सबसे पहले आपकी रनिंग होगी, रनिंग के बाद आपका यहाँ पे हाइट चेस्ट वेट होने वाला है, उसी दिन ही होगा, यानी पीईटी पीएसटी आपका सबसे पहले इसमें रखा गया है। पीईटी की बात कर लेते हैं, पीईटी में आप सभी की रनिंग होगी और पीएसटी में आपका हाइट चेस्ट वेट होने वाला है, ठीक है। वही बात कर लेते हैं, उसके बाद आपका सेकंड टाइम एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, जिसमें आपका यहाँ पे रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम की यहाँ पे बात कर लेते हैं तो रिटन एग्जाम के आपका सौ क्वेश्चन आएगा, सौ नंबर कराने वाला है, आप सभी इजीली इसे पास कर सकते हो। उसके बाद आप सभी के यहाँ पे वेरिफिकेशन ऑफ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, मतलब डॉक्यूमेंट आपका वेरिफिकेशन होगा और साथ ही में आप सभी का स्किल टेस्ट भी होने वाला है। अगर आप सभी ड्राइविंग लाइसेंस लगाकर फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो आपको गाड़ी चलाना भी आना चाहिए, ट्रक और ट्रक वगैरह आपको आगे पीछे करवाएंगे, यही होता है, ठीक है, स्किल टेस्ट में। वही बात करें डिटेल्स मेडिकल एग्जामिनेशन, और उसी दिन आपका मेडिकल भी हो जाएगा और उसके बाद आपका फाइनल कट ऑफ जारी करके आपको उसी के बेस पर यहाँ पे सिलेक्शन दे दिया जाएगा। ये यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, ठीक है। और यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि मेडिकल एग्जामिनेशन अगर मतलब कि अगर आप सभी मेडिकल पास कर लेते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सभी यहाँ पर पूरी भर्ती को पास करके और अब आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। आपका फाइनल में जो कट ऑफ आएगा उसी के बेस पर आप सबको यहाँ पे सिलेक्शन दिया जाएगा। और यहाँ पे बोला गया है online application mode will be opened, यहाँ बोला गया है सत्ताईस जून दो हज़ार तेईस से लेकर सत्ताईस जून दो हज़ार तेईस से लेकर आप सभी इस भर्ती में छब्बीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑनलाइन डेट भी बता दी गई है कब से आपका ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो रहा है। तो मैंने आपको सारी डिटेल से इस वीडियो में जानकारी दे दी है। अदरवाइज अगर आपके अंदर कोई भी सवाल चल रहे हैं या फिर कोई भी डाउट्स है तो आप सभी कमेंट कर सकते हो। मैं उस कमेंट का रिप्लाई इस वीडियो में ना करके सेकंड वीडियो में जरूर करूँगा, जिससे आपको भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।